नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही बड़े राशि परिवर्तन के बारे में, क्योंकि ये राशि परिवर्तन काफी मायनों में बहुत ज्यादा अहम होने वाला है और इस राशि परिवर्तन का आप सभी के जीवन पर भी बहुत ही ज्यादा बड़ा प्रभाव होने वाला है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर शुक्र के राशि परिवर्तन के बारे में। शुक्रदेव यहाँ पर मीन राशि, अपनी उच्च की राशि से निकलेंगे और मेष राशि में प्रवेश करेंगे। शुक्र का यहाँ पर नया सर्कल शुरू होने वाला है। मेष से मीन तक का वापस एक नया सफर यहाँ पर शुरू होने वाला है। ऐसे में शुक्र ग्रह आप सभी की राशियों पर किस तरह से प्रभाव देगा, किस तरह से आप सभी की राशियों पर अच्छा और खराब प्रभाव देखने को मिलेगा, इसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ शुक्र की राहु के साथ युति भी होगी। इस युति का देश और दुनिया पर किस तरह से प्रभाव पड़ेगा, इसको मैं अपने दूसरे वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, जो भी आपको जल्दी मिल जाएगा। बट अभी हम बात करने वाले हैं बारह राशियों के बारे में। देखिए, शुक्र ग्रह जब यहां से निकल चुके हैं तो गुरु से उसका डिस्टेंस बढ़ चुका है। मंगल के साथ अभी पांच दिन तक शुक्र और मंगल की युति बनी हुई थी, अब वो युति भी यहां पर ब्रेक हो चुकी है और मंगल के साथ भी उसका डिस्टेंस बढ़ चुका है। बस इत्तेफाक देखिए यहाँ पर कि मंगल के ही घर में शुक्र ने यहाँ पर प्रवेश किया है और यहाँ से शुक्र की जो चाल है वो अपने घर की तरफ रहेगी, क्योंकि अगला जो राशि परिवर्तन रहेगा शुक्र का वो अपने घर में ही, वृषभ राशि में ही रहेगा। तो ये जो समय है ये शुक्र के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम समय है। देखिए, शुक्र को हमेशा माना जाता है कि ये जो है बड़े पावरफुल होते हैं, क्योंकि शुक्र जो है वो एक्साइटमेंट के ऊपर काम करता है, लग्जरीज के ऊपर काम करता है, इमोशंस के ऊपर काम करता है, पर्सन की फीलिंग्स को काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट करने का काम करता है। तो इसीलिए शुक्र जो है यहाँ पर, जो कि कहीं ना कहीं राक्षसों के गुरु शुक्राचार्य माने जाते हैं, उनका अपने आप में काफ़ी ज़्यादा महत्व होता है। ऐसे में जब शुक्रदेव मेष राशि में आते हैं तो यहाँ पर मंगल और शुक्र के बीच का जो कैलकुलेशन है ये अहम हो जाता है और ऐसे में आप सभी की राशियों पर प्रभाव भी काफी ज्यादा अहम पड़ता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर मेष राशि के लिए ये प्रभाव कैसा जाने वाला है। देखिए, मेष राशि के लिए तो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रभाव होगा, क्योंकि मेष राशि में ही प्रवेश हो रहा है शुक्र का। मेष राशि में यहाँ पर इस इस प्रभाव का जो रिजल्ट रहेगा ये काफी ज्यादा अहम रहेगा और यहाँ पर आप सभी को रिलेशनशिप में कुछ नई चीजें देखने को मिलेंगी। रिलेशनशिप में टकरार से आप सभी को बचना है और कोशिश करिएगा कि कोई केस में ना उलझे, डिवोर्स के केसेस तो बिल्कुल भी ना हो। ऐसे समय में आपके इस बात का आपको विशेष ध्यान यहाँ पर रखने की जरूरत है।
बात कर लेते हैं यहाँ पर वृषभ राशि के लिए। वृषभ राशि के लिए एक अच्छा स्ट्रक्चर यहाँ पर बनना शुरू हो जाएगा, बट वृषभ राशि को जल्दबाजी किसी चीज की नहीं करनी है। वृषभ राशि को पैसों के मामले में बहुत ज्यादा सावधानी यहाँ पर रखनी है। खर्चा एकदम से बढ़ सकता है आप सभी का और आप सभी काफी ज्यादा परेशान हो सकते हैं, तो ये समय में आप सभी को बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। पच्चीस मई दो हज़ार बाईस को ये राशि परिवर्तन होगा और इस राशि परिवर्तन में आप सभी को अभी से सावधानी रखना शुरू कर देना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर मिथुन राशि की अगर बात करें तो मिथुन राशि वालों को काफी अच्छे परिणाम यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। कुछ नया काम करने की कोशिश करना चाहते हैं, आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं आएगी। मिथुन राशि नए रिजल्ट्स यहाँ पर मिलते हुए नजर, नजर आएंगे, नई बातचीत, नए लोगों से मुलाकात यहाँ पर आपकी होती हुई नजर आएगी, इसके पूरे पूरे चांसेस बनते हैं। कर्क राशि के लिए ये जो प्रभाव रहेगा ये थोड़ा सा विचलित करने वाला रहेगा, मन में भय देने वाला रहेगा और थोड़ा सा आप सभी को परेशानियां हो सकती हैं। आप सभी को किसी और के बहकावे में नहीं आना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि कोई थर्ड पर्सन आपका नुकसान यहाँ पर कर सकता है। तो इसीलिए आप सभी को वहां पर थोड़ी सी सावधानी रखनी है। लीगल मैटर्स में बहुत केयरफुल आपको रहना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सिंह राशि की यहाँ पर बात कर लें तो सिंह राशि वालों को ये जो समय रहेगा ये थोड़ा सा आप सभी को प्लस और माइनस दोनों तरह से रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। सिंह राशि के लिए ये जो समय रहेगा इसमें आप सभी को एजुकेशन में बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आप एजुकेशन करते हैं तो, और अगर आप नई जॉब सर्च कर रहे हैं तो भी आपको थोड़ा सा आराम से डिसीजन लेना है और अभी के समय में जॉब छोड़नी तो बिल्कुल भी नहीं है। करियर में उलझ जाएंगे, परेशानियां बढ़ जाएंगी और अच्छे खासे समय को आप एक प्रॉब्लमेटिक समय में कन्वर्ट कर देंगे। तो इन चीज़ों का आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखने की यहाँ पर ज़रूरत है। इसके बाद यहाँ पर बात कर लेते हैं कन्या राशि के लिए। कन्या राशि के लिए ये जो समय जाएगा ये संघर्ष का समय जाता हुआ दिखाई देता है। कन्या राशि के लिए बातचीत पर, वाणी पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल रखने की ज़रूरत है। आपकी भाषा गंदी हो जाएगी, आप गलत शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके चांसेस बनेंगे। साथ ही साथ कन्या राशि आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी लड़ाइयों में, झगड़ों में ना उलझे, किसी और के मैटर में अपने आप को उलझाने की कोशिश ना करें, इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा, नहीं तो वहां पर आपको दिक्कत परेशानी रहेगी। अपने सेहत के प्रति आपको थोड़ा सा ज़्यादा सचेत रहना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, नहीं तो यहाँ पर आपको परेशानियां ज़्यादा रहेंगी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कन्या राशि के बाद अगला जो आता है हमारे पास तुला राशि। तुला राशि के लिए वैसे तो समय ठीक रहेगा, परंतु रिलेशनशिप में यहाँ पर बहुत ज़्यादा संभल कर चलने की ज़रूरत है। तुला राशि अगर कपल हैं, हस्बैंड वाइफ हैं, पति पत्नी हैं या प्रेम संबंध हैं, परेशानियां ज़्यादा हो सकती हैं, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं और कहीं ना कहीं बातचीत में रुकावटें आ सकती हैं, सेपरेशंस के चांसेस बनते हैं और कोई गलत कदम ना उठा लें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। काम अच्छा जाएगा, पर्सनल लाइफ में परेशानियां बढ़ती जाएंगी, तो वहां पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़्यादा ज़रूरत है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। कम्युनिकेशन गैप हो सकता है, उसे मैनेज करके चलिएगा तो अंडरस्टैंडिंग अच्छी रहेगी और आगे कोई परेशानी आपको नहीं देखने को मिलेगी।
वृश्चिक राशि के लिए जो समय है ये थोड़ा सा सावधान रहने का समय है, क्योंकि वृश्चिक राशि वालों को यहाँ पर जल्दबाजी के कारण से परेशानियां मिलेंगी। मन में उत्सुकता है, उस उत्सुकता पर थोड़ा सा पेशेंस रखिए और भागने की कोशिश मत करिए। वृश्चिक राशि, आप कोई भी काम करते हैं किसी की सलाह लेकर के काम करिएगा तो आपको फायदा ज़्यादा मिलेगा। बिना सोचे बिना समझे कहीं पर भी कोई काम कर लेना, शेयर मार्केट में पैसा लगा देना आपको बड़ा नुकसान देगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। बात कर लेते हैं यहाँ पर धनु राशि की। धनु राशि के लिए ये जो समय और ये जो चीज़ें रहेंगी और ये जो परिवर्तन रहेगा, इसका प्रभाव काफ़ी ज़्यादा अच्छे लेवल पे आने वाला है। धनु राशि वालों को कहीं ना कहीं बनते हुए बिगड़े हुए काम बनने के चांसेस बनेंगे, रुके हुए काम चलने के चांसेस बनेंगे और आपको बहुत अच्छा परिणाम देखने को मिल जाएगा। मकर राशि के लिए यहाँ पर बात करें तो मकर राशि के लिए भी ये जो समय है काफ़ी ज़्यादा अच्छा समय यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा। मकर राशि वालों को भी काम बनते हुए नजर आएंगे और साथ ही साथ बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा ऊंचाइयां देखने को मिल सकती हैं, ग्रोथ देखने को मिल सकती है, नई चीज़ों की शुरुआत देखने को मिल सकती हैं और आपके बने हुए और बिगड़े हुए काम बनते हुए नजर आएंगे, पैसे आते हुए यहाँ पर ज़रूर देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर बात कर लेते हैं कुंभ राशि के लिए। कुंभ राशि के लिए भी जो समय है ये थोड़ा सा पॉजिटिव समय यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा और आप सभी को भी फाइनेंशियली गेन यहाँ पर होता हुआ दिखाई देगा और आप सभी के लिए भी चीज़ें जो है फेवरेबल रहेंगी, परिवार का साथ मिलेगा और आप सभी के काम अच्छे होते हुए नजर आएंगे। मीन राशि के लिए भी ये समय जो है ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव समय जाने वाला है, क्योंकि चीज़ें अब थोड़ी सी यहाँ पर अच्छी होते हुए नजर आएंगी। पारिवारिक माहौल अच्छा बनता हुआ नजर आएगा और साथ ही साथ कोई ना कोई काम भी आप अच्छे लेवल पे कर सकते हैं और कुछ लंबी दूरी की यात्राएं भी आपकी हो सकती है, इसके भी चांसेस आप कर सकते हैं। अगर किसी स्पिरिचुअल प्लेस पर जाना चाहते हैं तो वो भी आप जा सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो मीन राशि के लिए भी समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाएगा। तो जिन जिन राशियों के लिए मैंने थोड़ा सा खराब बोला है उन्हें थोड़ा सा सावधानी रखनी है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव समय नहीं है, बट थोड़ा सा प्रिकॉशंस रख लें तो ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। ओवरऑल ये समय पूरा अच्छा है। माँ दुर्गा की आराधना करें और हनुमान जी की पूजा करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, आप सभी को अच्छा रिजल्ट मिलेगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।